News eighteen India.
और दिल्ली में मंगलवार को पश्चिम बंगाल के राज्यपाल Cv ananda bose के काफिले से एक कार टकरा गई। घटना की जानकारी मिलते ही दिल्ली से लेकर कोलकाता तक हड़कंप मच गया। हालांकि राज्यपाल बोस सुरक्षित हैं। राजभवन की ओर से इसकी जानकारी दी गई। घटना दिल्ली के पूसा रोड इलाके की बताई गई। पुलिस मामले की जांच कर रही है और कुछ लोगों से पूछताछ भी की गई। बताया गया कि राज्यपाल Cv ananda bose Sandeshkhali मामले में केंद्रीय लीडरशिप के साथ बैठक करके वापस लौट रहे थे कि इसी दौरान उनके काफिले से एक अज्ञात गाड़ी जाकर टकरा जाती है।
पर ही नहीं बल्कि पुल के नीचे भी बड़ी संख्या में किसान दिखाई दिए, जो नदी के रास्ते आगे बढ़ने की कोशिश करते रहे, लेकिन पुलिस के जवान पुल के ऊपर से उन पर आंसू गैस के गोले छोड़ते रहे ताकि किसानों का जत्था किसी भी सूरत में हरियाणा में दाखिल न हो सके। लेकिन पुलिस के लाख एक्शन के बाद भी किसान वहां से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं हुए। पुल की रेलिंग और बैरिकेड को नदी में फेंकने के बाद पुलिस ने उन्हें रोकने के लिए उन पर वाटर कैनन का इस्तेमाल शुरू कर दिया, क्योंकि घग्गर नदी के पुल के ऊपर खड़े किसान आंसू गैस के गोले छोड़े जाने के बाद भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं हुए। इसी वजह से पुलिस ने किसानों की भीड़ को तितर बितर करने के लिए उन पर पानी की बौछार शुरू कर दी। वहां से आई एक तस्वीर में पुलिसकर्मी किसानों पर वाटर कैनन का इस्तेमाल करते नजर आए, लेकिन पुलिस की इस कार्रवाई का भी किसानों पर असर नहीं हुआ। पानी की बौछार होने के बाद भी किसान अपनी जगह से हिले तक नहीं, जबकि पुलिस को यह लगा था कि ठंड में पानी से बचने के लिए किसान वहां से पीछे हट जाएंगे, लेकिन दिल्ली जाने पर अड़े किसानों ने पुलिस की इस प्लानिंग पर पानी फेर दिया। इसी वजह से पुलिस ने थोड़ी देर के अंदर ही वाटर कैनन का इस्तेमाल बंद कर दिया। जैसे जैसे वक्त बीतता गया, पुल के ऊपर किसानों की भीड़ बढ़ती चली गई। पुल के नीचे भी बड़ी संख्या में किसान जमा हो गए। इस दौरान हरियाणा पुलिस उन पर बेहिसाब आंसू गैस के गोले दागती रही। खेतों में आंसू गैस के गोले गिरने के बाद किसान वहां से भागते और फिर थोड़ी दूर जाकर खड़े हो जाते। और खबर है कि शंभू बॉर्डर पर किसानों को आगे बढ़ने से रोकने के लिए पुलिस ने उन पर रबर की गोलियां भी चलाई, लेकिन पुलिस के सारे पैतरे आजमाने के बाद भी किसानों ने दिल्ली जाने की अपनी जिद नहीं छोड़ी और शंभू बॉर्डर पर ही जमे रहे। इस दौरान पुलिस ने उन्हें पीछे धकेलने के लिए आंसू गैस और वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया, जबकि प्रदर्शनकारी किसान पुलिस के हर एक्शन का जवाब देने में जुटे रहे। यह पूरा बवाल पंजाब और हरियाणा के बीच मौजूद शंभू बॉर्डर पर हुआ। शंभू बॉर्डर पंजाब के पटियाला जिले में आता है और यह हरियाणा की सीमा के पास का एक गांव है। यह बॉर्डर दिल्ली, पंजाब और हरियाणा को आपस में जोड़ता है, क्योंकि दिल्ली आने के लिए किसानों को पंजाब से होते हुए इसी बॉर्डर से पहले हरियाणा में दाखिल होना होगा।